हेलो दोस्तों सभी माताओं वहनों को जय श्रीरान जय मातादी दोस्तों मुझे उमीद है कि आप सब बहुत अच्छे होंगे दोस्तों दोस्तों आज फिर से एक नए एपिसोड के साथ हम लोग आपको बता रहे हैं कि हमारा जो आगे का प्रोसेस था दोस्तों जो कि हमने बाद फिर काफी समय करते करके दोस्तों फिर मेरे पास एक और नया अप्लेट फॉर्म हाया जो कि मैंने टाइम स्टेलिस्वाफ कंपनी को जोईन किया जिसमें हम लोग दोस्तों जो कि जिसका टीवी में एड आता है दोसका भी जो कि धनलक्षमी अंत्र करके होता है जो कि क सब्सक्राइब करें जाया तो बुर्णाओं में करीब देखा जाय तो मैंने पांच और चाल करीब वहां पर मैंने वर्प की आढ़गों के अंदर क्या था कि उस तो बुर्णाओं के अंदर मुझे काफी अच्छा एरिया लगता था बुड़ गाँ के अंदर बुड़ यह अच्छे से हमारा गॉमा पड़ा था और अच्छे लोग ही मिलते थे दोस्तों आपे मुझे और हम लोग दिली में मतलब पीरागडी मुस्का ऑपिस होता था था तो फीरागडी से लेके हम लोग सुबह 10 बजे से लेकर और रात के दस वेजे तक हम लोग फील्ड पे रहत तो उसमें होता क्या था कि दोस्तों जम각 दस ते लोग दस बजे आते दितु हम अधार अम लोग हम भी एरिये में चलिजाते, दिली वहाशनित दिली अपका वहाशनित दिली में काम करते हुए सके बास सावह दिली में काम कर दिली नरे नरे साव Margaret तो समय लगता है तो समय के साथ दोस्तों यह था कि अपनी गाड़ी अपनी रेगुलर चलानी पड़ती थी त्रैफिक तो आपको पता है दिल्ली न्सी आर में कितना होता दोस्तों त्रैफिक भी होता था तुम लोग वहां से गुड़गाउं से मानेश सर तावडू छिटनम वाडी तक भी अम लोग फील्ड पे जाते थे आप समझ सकते कि बाइक से बंदा कैसे इतना तो इसके बाद फिरम लोग आते थे रिटन आते हमां मतलब रिटन आते करीब रात के दस बज जाते थे द्श बजे हमें ऑहां पर परहन में सब कुछ तो कि रात का करीब मैं बताओं आपको पहुने ग्यारा के करीब टाइम था दस बज के पैंतालिस मिनट के करीब टाइम हो चुका था और लेडी में लेट हो रखा था वहां से उपसे तो हम लोग आ रहे थे तो पीछे से दोस्तों होगा क्या हमारे साथ बड़ा हाथसा हो गय और एक्सिडेंट ऐसी जगह पर हुआ जहां पर हम लोग निकलते थे तो वहां पर मंदिर भी हो करते थे मंदिर हैं अभी भी हैं दोस्तों वहां पर काली माता के मंदिर हैं दोनों साइड में रोड के दोनों साइड में मंदिर हैं काली माता के तो वहां से हम लोग गुजर तो गाड़ी आते हैं जब तक मैंने उसको देखा दोस्तो तो उस टाम पे वो गाड़ी जब तक मैंने साइड कर नहीं पाई उतनी देर में उड़ा दिया और बहुत मतलब स्पीट में गाड़ी थी इसकी मैं बता हूं आपको बेर सौस से जादा स्पीट पे होगी उसकी तो दो तीन दिन हम लोग ड्यूटी भी नहीं जा पाए दो तीन दिन मतलब रेष्ट भी हुआ मेरा गाड़ी भी मेरी जो तो मतलब खतम होगी थी मारी आगे का पूरा दोस्तो पॉरसंग खतम हो गया था सोचो माता रानी ने मुझे बचा लिया कि माता रानी के इतनी पर दृष्टी थी वहां से मैं निकलता था जब भी तो जय माता दी भोल के निकलता थो उनकी माता रानी के करपा दरश्टी ऐसी थी दोस्तों यह नहीं नहीं हमें बचाया हुआ किसी तरीके से जो कि मैं आज आज आपके सामने आप को खेश कर रहा हूं दिखा रहा हूं तो मिल पारहूं आप लोगों से नहीं तो मेरा तो वुजूद उसकी दिन ही खतम हो चुका होता हुआ तो दोस्तों उसके बाद प्रम लोग रात के देखा जाए तो रात के लग होस्पिटल से रिटान आते आते मुझे रात के सुबह मौर्निंग में चार बज चुके थे आते आते घर के फिर नींद मेरी दोस्तों नहीं हो पाई तो उपर से इतना बड़ा हाथ सा हुआ तो दो स से तीन दिन मुझे लग बेद घर पर ही रेस्ट करते करते फिर से दोस्तों मुझे बागना पड़ा दोते दिन के बाड़ डूटी पर क्योंकि प्रोड पर एक्सिदेंट होता है तो फिर चलना तो लोग फिर भी नहीं बंद करते तो मुझे भी लगा कि दोस्तों अगर चलने 3,5 साल के बाड़ जब दोस्तों की मुझे लगा कि काफी टाइम हो गया है और हमारी सेली वहां भी 10 तेन घॉजन की ती तो 10,000 में दोस्तों आप समझ सकते हैं कि महंगाई के टाइम पर कितना क्या कर सकते हैं और उपर से फैमली भी बच्चे भी और उपर से कोई ना कोई हारी बीमारी भी घर में रहके लगी जाती है फैमली में तो उसको भी देखना प्लस गाड़ी का मैंटिनेंस अपना भी मैं पर तक खान पान का थोड़ा सा ध्यान रखना होता है तो अगलब आप समय सकते हैं तिन महिंगाई में तेन थाओजन में अगर देखा जाए न तो एक फैमली वाले बंदी के लिए भी बहुत कम है दोस्तों तो इस तरीके से सिलसला चलता रहा आगे दोस्तों तो आगे फि कि मितलब कहीं मुझे ऐसी जोब मिले ताकि हमारा घर अच्छे से चल पाए तो दोस्तों मुझे मेरे पास एक लाइफ में आई एक कंपनी जो की लोकल सॉलूशन प्राइवेट लिंटेड लोकल सॉलूशन प्राइवेट लिंटेड आई तो उस पीरियोड पे हुआ कि हम ज जगह दिखाया जिसने जहां दोस्तों बताया हर जगह मैंने उनको वहां पे दिखाया और हर जगह दिखाने के साथ साथ दोस्तों मैंने जब हर जगह पिता जी को दिखाया आपने मैंने ये भी बोल दिया था कि दोस्तों मेरे पिता जी के लिए मुझे चाहे कुछ भी करन पर दालने के लिए था सब्सक्राइब कर दो किता जी का जो हद्सा हुआ था उसके बाद मैं ओवर नहीं पाया था अच्छी से दोस्तों उसके बाद पर मैं जब लोट के आया तो मैंने लोकल सॉलुशन कंपनी को जब जोईन किया तो उसमें भी हमारा यही वर्क रहता था जो कि हम लोग आज वर्क कर पा रहे हैं तो हम लोग वहां पर कंडिडेट्स बगारा का काम करते थे लगाते थे काम पर भेजते थे लोगों को फेस हमें करना पड़ता था सारी जगे जाना आना पड़ता था तो दोस्तों लोग कि कुछ ऐसी प्राबलम थी कि उन्टों ने काफी स्टाप की पैमेंट रोक रखी थी नहीं दे पा रहे थे वो लोग जब भी किसी के पैमेंट आती थे वो लोग इंजॉइमेंट करते थे और चीजों में घर्च करते थे मतलब लेकिन जो इस्टाप की सेली जो आफिस के वर्ग जो आपको कमा के दे रहे हैं उनकी पैमेंट नहीं मतलब नहीं टाइम से दे पा तुक्ति के पस और कंपनी बंद हो चुकी है कंपनी तो जोंडे नहीं है कि जो जो चेलोग फार्ना को भून से कि मेरा टाइम तो फिक्स है आट से दस गंटे का उसके बाद भी हम लोग बारा च्वदा च्वदा गंटे टाइम देते थे इसलिए था कि कुछ मेरे लिए भी एक सीख रहेगी दोस्तों एक सीख भी मिलेगी काम के बारे में नौड़िज बढ़ेगे हमारी और हम ज्यादा से ज्यादा लोगों में मिल पाएं गे और दूसरा होगा की मतलब कमपनी आगे बढ़े की कमपनी जब आगे बढ़ेगी तो साहद मैं भी आगे बढ़ूंगा दोस्तों तो यह हमारी सोच हमेशा रही है काम के बद्रति किसी के पास भी मैंने कहीं भी लइब में अगर काम किय है लाइब में कहीं भी जौब किया है तो वहां पे हमारे साथ मैंने हमेशा एक अपना काम समझ के ही किया हुआ है कि अगर बंदा आगे खुद बढ़ेगा तो जाइसी बात है हम भी बढ़ेंगे यह सोच के दोस्तों लोग चलते हैं हमेशा तो अब सभी माताओ बैनों से नी हमारे सामने टेंक करें और दोस्तों को भी दोस्तों कर दिया करें छो कि बीस तो प्लीज आइकन भी दबाएं ताकि नया वीडियो जब भी हम बनाएंगे तो आपके पास पहुंचे दोस्तों तो सभी माताओं बहनों से मिलते हैं आगे एक नए वीडियो के साथ तो सभी भाईयों को माताओं को जै स्री राम जै मातादी दोस्तों